Hello friends, good morning. आज का जो मेरा vlog है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और मेरा जो morning routine है उसका कुछ इम्पोर्टेंट हिस्सा मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने सुबह में मेहंदी रेडी किया सो के उठ के तुरंत। और अभी मैं क्या कर रही हूँ ना कि फूल तोड़ रही हूँ। डेली मेरे गेट के सामने जो ये पेड़ है ना फूल का, कोई ना कोई तोड़ के चला जाता है, बट आज मेरे हिस्से में ये फूल आया है तो मैं इसको तोड़ के रख लेती हूँ। और अभी आज मैं अपने बेटे के लिए लंच रेडी कर रही हूँ, तो उसके लिए लंच में मैं आज बना रही हूँ रोल, और वो भी फलाफल रोल, जो आप मेरे YouTube चैनल पे सविता करना स्टोन के YouTube चैनल पे इसका रेसिपी देख सकते हैं। और ये जो रोल है ना, मेरे बेटे ने खाया और उसके बाद बोला कि मम्मी इसे डेली बनाया करो। वैसे तो बच्चे को जो भी एक बार बच्चों को पसंद आ जाता है तो उन्हें बहुत पसंद आता है और वो बार बार चाहते हैं कि यही बने। यदि आपके घर में कोई बच्चा हो या कोई पर्सन हो जो आलू के सब्जी के अलावा कोई चीज़ पसंद ना करता हो तो इस रोल को बनाएं, उन्हें बहुत पसंद आएगा। और ये प्रोटीन से भरपूर है, विटामिन से भरपूर है। तो ये हमारा रोल बन के तैयार हो गया। इसको फॉइल पेपर से कवर करके मैं लंच बॉक्स में डाल दूंगी और फिर जाके बैग में रखूंगी। और अभी जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया था कि मेहंदी बनाना है, तो उसके लिए मेहंदी के लिए हमने रात को मेथी, सौंफ और लौंग ये सारी चीज़ें पानी में डाल के रखी हुई थी और करी पत्ता भी डाल दिया था हमने। करी पत्ता हमने सुबह में डाला है और उसको हम पीस लेंगे, सबको पेस्ट बना लेंगे। इसका पानी हम बाहर निकाल देंगे, एक साथ पानी डालने से ना ये अच्छे से पेस्ट नहीं बन पाएगा। तो जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि लौंग हमने डाला है, सौंफ डाला है, मेथी डाला है और करी पत्ता डाला है और एक इसमें कसैली भी है जो पान कसैली वाला होता है। तो ये सब हम रात को फुला के सुबह में पेस्ट बना लेंगे। और अभी जैसा कि मैंने पहले ही टाइम दिखाया कि अभी साढ़े पाँच बज रहे हैं सुबह के, नहीं साढ़े चार बज रहे हैं। और उसमें हम डालेंगे मेहंदी पाउडर। मैं यहाँ नूपुर का मेहंदी पाउडर डाल रही हूँ, आप जो डेली यूज करते हो उसी को मिक्स करें। और इसको हम बढ़िया से मिक्स कर देंगे और कम से कम दो घंटा के लिए इसको छोड़ देंगे। अभी साढ़े चार बज रहे हैं तो ये सात आठ बजे तक तैयार हो जाएगा बालों में लगाने के लिए। इसमें हम थोड़ा सा मेहंदी डालेंगे, आधा चम्मच। यदि नींबू का रस हो तो वो भी डालें। तो मैं इसमें अभी डाल रही हूँ कोकोनट ऑयल, मतलब नारियल का तेल। यदि पैरासूट नारियल का तेल हो तो वो तो और ही अच्छा होता है। तो इसको हम डालेंगे और बढ़िया से मिक्स करेंगे और एक घोल तैयार कर लेंगे। घोल को गाढ़ा ही रखें, वरना बालों में लगाने के बाद ना ये गिरने लगता है। अब हम जा रहे हैं बालों को लगाने, क्योंकि मैं अपने बेटे को स्कूल छोड़ के आ गई हूँ, बट मैं फ्रेश अभी नहीं हुई।
हमारे घर नाश्ता भी बन गया है।
मेहंदी लगा के फिर मेरा चाय पानी बाकी सब काम होगा। तो चलिए मैं मेहंदी लगा लेती हूँ। दो तीन घंटा बाद हम बालों को धो लेंगे।
और अभी दोपहर का समय हो रहा है और मेरे घर आया है मेरा पार्सल, जो मैंने कुछ सामान ऑर्डर किया था ऑनलाइन। तो ये हमारा जो चप्पल है ना, ये हमारा पहुंच चुका है और अभी मैं रिव्यू कर रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ। आज का जो मौसम हुआ है ना, लग रहा है जैसे बारिश आने वाला है, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि आसमान में कैसा बादल हुआ है। और ये नीचे देखिए हमारा सड़क।